Hello friends, welcome back to my channel Anju Vikas Bajaj. मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज की ये वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगी कि mehndi की cone को पकड़ने का सही तरीका क्या है। mehndi की cone को पकड़ने के लिए सब लोगों का अपना अपना तरीका होता है। कोई cone को यहाँ से पकड़ता है बिल्कुल स्टार्टिंग से, कोई बीच में से पकड़ता है और कोई इसे बिल्कुल आगे से पकड़ता है एकदम पेन की तरह। तो सही तरीका यही होता है। वैसे आ, सबसे सही तरीका तो यही होता है कि हम mehndi की cone को आगे से पेन से पकड़ें, तो उससे क्या होता है कि प्रेशर भी कम लगता है और जो हमारी मेहंदी में फिनिशिंग आती है वो भी बहुत अच्छे से आती है। लेकिन फिर भी सबके काम करने का अपना अपना अलग अलग मेथड होता है। तो आज मैं आपको स्टार्टिंग से बताऊँगी कि mehndi की cone को कैसे पकड़ा जाता है। ये देखिए, कुछ इस तरीके से मार्केट से हमें mehndi की cone मिलती है इस तरीके से, और इसमें एक ये पिन लगी होती है, ये रेड रेड कलर की ये जो पिन देख रहे हैं आप, ये लगी होती है और ये इसमें लगी होती है, इसमें इस तरीके से। तो इसमें ये इसीलिए लगी होती है ताकि cone, मेहंदी हमारी खुली, cone खुली ना रहे और वो सूखे नहीं। तो आपको जब भी इसे यूज करना है आपको इसे इस तरीके से निकाल देना है। इस तरीके से निकाल कर, और जब भी आप नई cone स्टार्ट कर रहे हैं तो आगे से उसे थोड़ा सा कट कर लें। अगर आपको लगता है कि cone अच्छी चल रही है तो आप रहने दें उसे, लेकिन अगर आपको लगता है कि, कि आप बिगनर्स हैं और cone अच्छे से नहीं चल रही है, आपसे प्रेशर नहीं आ रहा है, तो आप उसे आगे से हल्का सा कट करके और फिर निकाल लें। कचरा वगैरह होगा वो निकल जाएगा। अगर आगे से कीप सूखी हुई भी है, मेहंदी अंदर सूखी हुई भी है, तो वो भी निकल जाएगी इस तरीके से। और उसके बाद आप लोग स्ट्रेट लाइन डालना शुरू करें। ये देखिए, इस तरीके से आपको स्ट्रेट लाइन डालनी शुरू करनी है। ये स्ट्रेट लाइन जब आप डालेंगे, ये पहले कहीं टूटेगी, ये कहीं रुकेगी भी, लेकिन आप लोगों को इस चीज में घबराना नहीं है, आप लोगों को प्रैक्टिस करते रहना है। इस तरह से जब आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो फिर उसके बाद आपको डॉट्स की प्रैक्टिस करनी है। ये देखिए, ये डॉट्स लगानी, ये मैं बिगनर्स के लिए बता रही हूँ, बिगनर्स को कैसे प्रैक्टिस करनी है मेहंदी की। और mehndi की कीप चलाना बहुत इजी होता है, ज़्यादा टफ नहीं होता है। कुछ इस तरह से फिर आपको शेप्स वगैरह की भी प्रैक्टिस करनी है इस तरीके से, देख सकते हैं आप लोग। अगर इस तरीके से आप कीप को पकड़ेंगे तो वो बिल्कुल पेन की तरह चलेगी, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। अब ये जो डिज़ाइन है ये अरेबिक में चलता है मोस्टली, ये देखिए। तो इसमें आपको क्या करना है, थोड़ी सी कीप कीप से मेहंदी निकाली, एक डॉट डाला और उसे इस तरीके से खींच दिया। ये डिज़ाइन अब अरेबिक मेहंदी में बहुत चलते हैं तो आप लोगों को इसकी भी प्रैक्टिस करनी है। और इस तरीके से देखिए, जैसे फ्लावर पैटर्न बनते हैं, वो फ्लावर पैटर्न भी एक डॉट लगाई आप लोगों ने, ठीक है? इस पे इस तरीके से फ्लावर बनाने की प्रैक्टिस करनी है, इस तरीके से। और इसमें जो शेप देते हैं, वो कैसे देते हैं? जो प्रोडक्ट हमने रखा हुआ है, उसे ज़्यादा नहीं निकालना है, बस उसी को अपनी कोन की जो नोक नोक है, उसी से इसे फैलाते जाना है। इस तरीके से, इस तरीके से। देखिए आप, अब आपको इसके बाद, ये करने के बाद आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है। जो मेहंदी में सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं, वो शेप्स। तो अब मैं आप लोगों को बताऊँगी कि आपको हाथ पर मेहंदी कैसे लगानी है। पहले बताया था कि आपको प्रैक्टिस स्टार्टिंग में कहाँ पर करनी है। Tissue paper sorry newspaper वगैरह पे एक ब्लैंक वाइट कलर की शीट ले लें आप, जैसे फ़ाइल में होती है ड्राइंग शीट वो ले लें, उस पर प्रैक्टिस करें। लेकिन अब मैं आपको बताऊँगी कि हाथ पर प्रैक्टिस कैसे करनी है। उसके तो सबसे पहले आप एक ऐसे टिश्यू ले लें। देखिए, ये मेहंदी वाला टिश्यू है, उसे लें, उसे अपने साथ रखें ताकि जब भी मेहंदी आपको खाली करनी हो, थोड़ी सी निकालनी हो वेस्ट वाली तो आप उससे अपने हाथ को भी साफ कर लें, ठीक है। तो मैं बताती हूँ आपको हाथ पर प्रैक्टिस कैसे करनी है। ये देखिए, मैं सबसे पहले आपको एक फ्लावर बनाकर दिखाऊंगी। तो जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते रहेंगे आपको मेहंदी लगानी आ जाएगी। मेहंदी लगानी बहुत ज़्यादा टफ नहीं होती है, प्रैक्टिस पे ही सब कुछ डिपेंड करता है। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी ही आपकी मेहंदी पर सफाई आती जाएगी। ये देखिए, सबसे ज़्यादा जो पैटर्न चलता है मेहंदी में वो यही होता है, तो आप लोगों को इसी की प्रैक्टिस करनी है। ये देखिए, अब मैं डॉट्स लगा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को, जैसे कि आप लोग जानते ही हैं, मैं आपको online beauty parlor course करा रही हूँ। स्टार्टिंग से लेकर मैं आप लोगों को सिखा रही हूँ। तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक लाइक कर दिया कीजिए, ताकि मुझे भी पता लगे कि आप लोगों को मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं। और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। और साथ में जो रेड कलर का बटन है उसे भी प्रेस कर दें, ताकि आपको आने वाली नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पर मिलती रहे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, ताकि जो भी फ़ायदा उठाना चाहे, घर बैठे सीखना चाहे, वो सीख सके। ये देखिए, इस तरीके से हमने एक फ्लावर पैटर्न को ड्रॉ कर लिया है। इसी तरीके से हम इसे और भी डिज़ाइन कर सकते हैं।
जब आप लोगों का हाथ बैठ जाएगा तो आपको बहुत इजीली लगानी आ जाएगी मेहंदी। सबसे बड़ी बात होती है इंटरेस्ट की। अगर आपका हम, हमारा किसी काम में इंटरेस्ट है तो हम उसे बहुत ही जल्दी से सीखते हैं। तो इंटरेस्ट होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है? तो अगर हमारा इंटरेस्ट है इस काम में तो हम घर बैठे भी इसे सीख सकते हैं। तो इसी तरीके से ये एक पत्ती मैं इधर भी ड्रॉ कर लूँगी। ये मैं आपको इजी बता रही हूँ कि आप लोग स्टार्टिंग कैसे कर सकते हैं सीखने की। देखिए, मैंने सिंपल सी दो तीन पत्ती ड्रॉ करी है और उसके अंदर मैं इसे फिल करती जा रही हूँ। देखिए कुछ इस तरीके से। ये बहुत इजी होता है बनाना, ज़्यादा टफ नहीं होता है। तो आप लोग भी ऐसे प्रैक्टिस करेंगे तो आप लोगों को भी आ जाएगा। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। और ये वीडियो अब यहीं पर एंड होती है। हम मिलेंगे फिर से नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, tata, take care.